अब इनको लड़ने की कोई औकात है नहीं, इसीलिए कील तिल ठोक रहे हैं। राइफल, बंदूक, बम, बारूद से ये लड़ना चाहते हैं। लोकतंत्र पर और संविधान पर, बाबा साहब अंबेडकर पर इनको भरोसा नहीं है। अब आदमी मरा उसके लिए ट्वीट नहीं हुआ, उसके लिए तेंदुलकर और ये नचनिया पार्टी ट्वीट नहीं किए। ये जो नचनिया अंगना कंगना रंगना चंगना चिंगना चिंगनी, ये सब आइटम है, चखना आइटम, समझ गए। ये जो नचनिया पार्टी सब है, ये नचनिया पार्टी सबसे पूछिए कि 180 माँ बाप हमारे मर गए, हमारे बच्चे मरे, गोली में हमारा 25 साल का लड़का मरा। क्या लग रहा है कि ये नेपाल के लोग हैं क्या? यहाँ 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 नेपाल से आए हुए हैं क्या? ए, ये ये इसको समझने का कोशिश करिए, बड़ी लड़ाई है। और इसको तमिलनाडु में भी है, महाराष्ट्र में भी 1 लाख किसान जुटे हुए हैं, राजस्थान में भी हैं। वो क्या कर रहे हैं, चित भी मेरी पट भी मेरी, शुभ बाजा तो बाजा चलनियों बाजे, शीशा के घर में रह के पत्थर फेंकते रहते हैं। भैया पत्थरबाजी कौन करता है? ये पीछे से वार कौन करता है? दोगला ना, सामने सामने कौन है, फरिया लेंगे।
फिलहाल हमारे साथ पप्पू जी मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। है किसानों के लिए क्या लगता है?
सबसे बड़ा आतंकवादी है हम लोग, किसान आतंकवादी है। देश में हमेशा नफरत पैदा करने की बात करता है, हमेशा।
ठीक है, आपको क्या लगता है कि ये कहीं ना कहीं लोकतंत्र की
हमें हमें अब ये अब ये इतना डरी हुई सहमी हुई सरकार है कि कील गाड़ रही है अपने ही घरों के लिए, अपने ही परिवार के लिए। चीन और पाकिस्तान का बॉर्डर अब इनके लिए कुछ नहीं है। हमेशा गाली देना, आतंकवादी कहना, उन्मादी कहना, हमेशा हमें फूट डालो शासन करने की राह तरीके इन्हें इनके रहे हैं। इन इन पर विश्वास कौन करेगा? पर मराठी गैर मराठी, पटेल गैर पटेल, बाद में तुमने जाटों को गाली दी, जाट गैर जाट किया हरियाणा में, पूरा नफरत पैदा करवाए, फिर सिख गैर सिख किए, फिर समाज को बांटने की कोशिश किए, दलित गैर दलित को बांटने की कोशिश किए, अब बंगाली गैर बंगाली कर रहे हो। तो हमेशा फूट डालो शासन करने की जो इनकी प्रवृत्ति रही है। ये क्या हुआ? आईटीओ कैसे गए? इतने कमज़ोर शासन क्यों था? साजिश थी इनकी। लाल कौन ले गए लाल किला पर? अब आदमी मरा उसके लिए ट्वीट नहीं हुआ, उसके लिए तेंदुलकर और ये नचनिया पार्टी ट्वीट नहीं किए। ये जो नचनिया अंगना कंगना रंगना चंगना चिंगना चिंगनी, ये सब चख ये ये सब आइटम है, चखना आइटम, समझ गए। ये जो नचनिया पार्टी सब है, ये नचनिया पार्टी सबसे पूछिए कि 180 माँ बाप हमारे मर गए, हमारे बच्चे मरे, गोली में हमारा 25 साल का लड़का मरा, एक साल का की शादी हुई थी, ऑस्ट्रेलिया में रहता था, उसका आप बेटा लौटा देंगे क्या? उसका हस्बैंड दे देंगे क्या? बेटा तो किसी का बेटा है ना, मेरा बेटा है, अब दे देंगे। हम लोग तो लड़ाई 2006 से लड़ रहे हैं, सड़कों पर हैं। जब यहाँ पर आतंक फैला रहे थे तो हम हम लोग पूरा बिहार रात में गांधी मैदान में बैठ गए थे। तो इसीलिए लड़ाई बिल्कुल क्लियर है। अब इनको लड़ने की कोई औकात है नहीं, इसीलिए कील तिल ठोक रहे हैं। राइफल, बंदूक, बम, बारूद से ये लड़ना चाहते हैं। लोकतंत्र पर और संविधान पर, बाबा साहब अंबेडकर पर इनको भरोसा नहीं है। ना इनको नानक पर, ना गुरु गोविंद पे, ना इनको किसी पर भरोसा नहीं है, ना राम पे, ना रहीम पे, किसी पे नहीं। इनको बस भरोसा है इनकी सत्ता पूंजीपतियों पे, दलालों पे, जुबरकर पे, गूगल पे, अदानी पे, अंबानी पे, इन पर किनको भरोसा नहीं है। ये मस्त आइटम है ये सरकार, समझ गए। ये अब इनको लगता है कि हम इसी तरीके से लाठी डंडा से हम हाँक हाँक के चला लें। इनको औकात का पता चला सन सैंतालीस सत्तावन के बाद अठारह सौ छः में भगत सिंह के फादर ने अंग्रेज़ों के खिलाफ किसान इसी तीन मोमेंट के खिलाफ लड़ी थी। उसके बाद सन सैंतालीस सत्तावन के बाद इकहत्तर में बांग्लादेश और पाकिस्तान की जीत हुई थी भारत की सबसे बड़ी। उसके बाद इससे बड़ा मूवमेंट आज तक कोई नहीं है। और उसके बाद इसको आप गाली देते हो हमारे बेटे को आतंकवादी, उन्मादी, खालिस्तानी, तो टिट फॉर टैट जैसे को तैसा आप लड़ोगे तो हम मरने को तैयार हैं, हम मारेंगे नहीं, हमको छेड़ो नहीं, हम छेड़ो, यदि छोड़ोगे छेड़ोगे तो हम छोड़ेंगे भी नहीं। तो लड़ाई साफ है किसानों की, तो इसीलिए कानून साफ, आप इसको समझने का प्रयास कीजिए। सबसे ज़्यादा बेनिफिट गरीब प्रदेश को, उसमें बिहार भी है, जहाँ 92 प्रतिशत किसान नहीं है, एक बीघा से नीचे ज़मीन है। हम 9000 बीघा ज़मीन था, हमको 100 बीघा भी ज़मीन नहीं बचा।
तो वो तो कह रहे हैं कि
हम देश के सबसे बड़े ज़मींदार थे, पांच ज़मींदारों में। अब अब हमको ज़रा बताइए हम क्या करें।
तो वो तो कह रहे हैं कि यूपी बिहार वाले तो आंदोलन कर ही नहीं रहे हैं, ये तो हरियाणा पंजाब वाले कर रहे हैं बस।
एक राज्य का है।
सही बात है। आपको ये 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 क्या लग रहा है कि हम ये ये क्या लग रहा है कि ये नेपाल के लोग हैं क्या यहाँ? हाँ, यहाँ यहाँ नेपाल से आए हुए हैं क्या? ये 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 इसको समझने का कोशिश करिए, बड़ी लड़ाई है। और इसको तमिलनाडु में भी है, महाराष्ट्र में भी एक लाख किसान जुटे हुए हैं, राजस्थान में भी हैं। वो क्या कर रहे हैं, चित भी मेरी पट भी मेरी, सुप बाजे तो बाजे चलनियों बाजे, शीशा के घर में रह के पत्थर फेंकते रहते हैं। समझे, बड़ों के बाप कनियों के बाप, वो दोनों का बाप है ये लोग। इसे उनसे पूछिए जा करके। धन्यवाद। अब बीजेपी वाले, बीजेपी हद हो गया, हमारे एक बच्चे से लड़ने की हिम्मतें और औकातें नहीं है, क्या धमकी देंगे ये एमएलए उमएलए?
यहाँ बीजेपी एमएलए आए थे और कह के गए कि यहाँ पे तीन सौ लोग आ रहे हैं।
ये अपने सौ छेद है एमएलए को, ये लुटेरा है, ये लोग अपने लुटेरा है बीजेपी का एमएलए और सब एमएलए एमपी। ये इन लोग पर इतना ईडी सीडी का केस है, क्या लड़ेगा किसान से और गरीब आदमी से? ईडी सीडी में फसल है, इस मुस्क में माल गाल में फसल रहता है एमएलए लोग, वो लड़ेगा? माथा खराब आपका। भैया पत्थरबाजी कौन करता है? ये पीछे से वार कौन करता है? दोगला ना, सामने सामने कौन है, फरिया लेंगे।